गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet नंबर 84 विषय विज्ञान कक्षा 10 हमारी डेट 10 फरवरी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की worksheet में हमें जैव प्रक्रम के अंदर हमारा जो टॉपिक है विषमपोषी पोषण के बारे में पढ़ना है, ठीक है। देखो, प्राणी संपोषण क्या होता है पहले, इसमें जीव संपूर्ण भोज्य पदार्थ का अंतर्ग्रहण करते हैं पूरा के। जैसे हमारी बॉडी है, हमारे पाचन शरीर हमारा कैसा है कि पहले मुंह में जाता है, पेट में जाता है, नलियों में, आंत में, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं वो प्राणी संपोषण जिसमें कुछ ऐसे जीव होते हैं जो पूरे के पूरे भोजन को अंतर्ग्रहण करते हैं, उनका पाचन शरीर के अंदर होता है, ठीक है। जैसे अमीबा है, मानव है, ठीक है, ये सब। मृतजीवी पोषण, मृतजीवी अपना भोजन मृत जीवों के शरीर में सड़े गले कार्बनिक पदार्थ से करते हैं, ठीक है। जो उनका खाना होता है वो क्या होता है, जो मरे हुए शरीर, सड़े हुए ये जो होते हैं जीव होते हैं, उनसे ही अपना खाना लेते हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे फूंदी कवक है, ठीक है। परजीवी पोषण क्या होते हैं, अन्य जीवों के शरीर के अंदर या बाहर रहकर उनको बिना मारे उनसे अपना पोषण प्राप्त करते हैं। जैसे पेड़ पौधे हैं, पेड़ के ऊपर बैठ के कोई जो पेड़ों का जो उनका पौधों का खाना है वो अपने आप ग्रहण कर ले वो, ठीक है, उनका खाना। तो या तो अंदर से या बाहर से ही वो दूसरों का खाना लेते हैं और मतलब बिना मरे, उनको बिना मारे, ठीक है। उदाहरण जैसे अमरबेल है, जू है, फीता क्रम कृमिजीव, ये सारे किसके उदाहरण हैं, परजीवी पोषण के, ठीक है। अब देखो, एक कोशिक जीवों में जिसमें एक कोशिका से जो बने होते हैं, कोशिक जीवों में भोजन संपूर्ण सतह से लिया जाता है, लेकिन जीव की जटिलता बढ़ने के साथ साथ विभिन्न कार्य करने वाले अंग विशिष्ट हो जाते हैं। जैसे हम हैं, अमीबा होता है, एक जीवी होता है, उसमें इतने ऑर्गन्स थोड़ी होते हैं। जैसे हमारे कितने सारे अंग हैं, जैसे मैंने भी आपको बताया था, पेट, नली, मुंह, पता नहीं क्या क्या है। तो उससे हमारा इतना सारा जो खाना है, पाचन है, उसमें ऊपर से लेकर नीचे तक इतने सारे प्रोसेस होते हैं, इतनी सारी प्रक्रिया होती है, ठीक है। उदाहरण के लिए जैसे अमोबा है, कोशिका सतह से उंगली जैसे अस्थायी प्रवर्ध की मदद से भोजन ग्रहण करता है। अभी मैं नीचे आपको डायग्राम दिखाऊंगी क्वेश्चन आंसर में कि कैसे जो उंगली की तरह, जैसे मान लो ये खा ये अमीबा है, ये खाना है, वो क्या करेगा, उंगली की तरह ऐसे ही फैला लेगा, अपने शरीर को ही फैला लेगा और फिर धीरे धीरे इसको अंदर ले लेगा, ठीक है। उसके बाद है, भोजन इस स्थान तक पक्ष्माभ की गति द्वारा पहुंचता है जो कोशिका की पूरी सतह को ढके होता है। अब देखो मानव जीवों में पोषण, मानव जीव में कैसे पोषण होता है, अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, आत्मसात, निष्कासन, इतनी सारी जो प्रक्रिया होती है हमारे अंदर। विभिन्न भागों में भोजन का पाचन होता है, अलग अलग, कहीं पे कुछ हो रहा है, कहीं पे कुछ पाचन हो रहा है, ठीक है। जैसे मुंह है, ग्रसिका, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, जहाँ विभिन्न एंजाइम भोजन के पाचन में मदद करते हैं और अन्य पदार्थ गुदा द्वारा शरीर से बाहर कर दिया जाता है, ठीक है। जैसे मुंह है, मुंह क्या करता है, अमाइलेज मंड को शर्करा में परिवर्तित करता है। अमाशय क्या करता है, पेप्सिन प्रोटीन को सरल रूप में परिवर्तित करता है। अग्नाशय क्या करता है, ट्रिप्सिन प्रोटीन को और लाइप्सिन लाइप लाइपेज वसा को सरल रूप में परिवर्तित करता है। मतलब सबके अलग अलग विभिन्न विभिन्न काम है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। पहला प्रश्न है, अमीबा को, अमीबा में पोषण का नामांकित चित्र बनाइए। तो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, देखो, ठीक है, ये आपको बनाना है। सबसे पहले क्या होता है, ये केंद्रक होता है, केंद्रक के बाद यहाँ पे ये क्या, इसको बाहर इस तरीके से उंगली की तरह स्ट्रक्चर निकलेगा, फिर ये खाना अंदर ले लेगा, इस तरीके से अमीबा में पोषण होता है, ठीक है। ये यहाँ से ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। ये डायग्राम आपको फर्स्ट क्वेश्चन में बनाना है। उसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, प्रश्न है भोजन के पाचन में लार की क्या भूमिका होती है। तो भोजन में पाचन की, तो आप लिखोगे मुंह में स्थित लार ग्रंथियों से लार निकलकर चबाए हुए भोजन में मिलकर इसे चिकना तथा ललसला बना देती है, जिससे यह भोजन नली में आसानी से फिसल सकता है, ठीक है। आगे समझ, भोजन में पाचन की लार की क्या भूमिका है, ये आप, ये हो गया आपका प्रश्न नंबर दो, ठीक है। फिर आपका प्रश्न नंबर तीन है, क्रमांकुचक गति किसे कहते हैं। तो आप लिखोगे पेशियों में क्रम से अरीय सम्मित संकुचन, मतलब क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है एवं विश्रांति होती रहती है, रिलैक्सेशन होता है, रिलैक्स होती है जो हमारी मसल्स है, और यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट वो आपस में ऐसे बंद होती है, खुलती है, मतलब जो तरंग की तरह आगे बढ़ती रहती है। जो आंत है, आंतों में यह गति क्रमांकुचक कहलाती है। यह गति सारे पाचक नाल में ग्रास नली से लेकर मलाशय तक होती रहती है, जिसे खाया हुआ या पाचित आहार निरंतर अग्रसर होता रहता है। मतलब ये बार बार इस तरीके से खुलती है, बंद होती है, खुलती है, बंद होती है, जिससे क्या होता है, जो खाना है वो डायरेक्टली नीचे आता रहता है, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर तीन, क्लियर है। उसके बाद देखो प्रश्न नंबर चार, प्रश्न तीन हो गया। प्रश्न नंबर चार देखो, हमारे आमाशय में अम्ल की भूमिका क्या है। तो देखो तीन भूमिका मैंने बताई है। एक तो यह अक्रियाशील जो एंजाइम है उनको अम्लीय माध्यम प्रदान करता है, जिससे वे क्रियाशील अवस्था में आ जाते हैं। दूसरा ये भोजन में विद्यमान सूक्ष्म जीवों को मार देता है, और तीसरा यह भोजन को नरम कर देता है, ठीक है। हो गया प्रश्न नंबर चार। आखिरी जो, आखिरी नहीं है, प्रश्न पाँच है। प्रश्न पाँच के बाद एक और प्रश्न है आपका छः। प्रश्न पाँच है, पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए क्षुद्रांत को कैसे अभिकल्पित किया गया है। देखो पचे हुए भोजन को आंत्र की भीति अवशोषित कर लेती है। क्षुद्रांत के आंतरिक अस्तर पर उंगली जैसे अनेक प्रवर्ध होते हैं, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था, जिन्हें दीर्घरोम कहते हैं। वे अवशोषण के सतही क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। इनमें रुधिर वाहिकाओं की अधिकता होती है, जो भोजन को अवशोषित करने करके शरीर की प्रत्येक कोशिका तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। यह इसका उपयोग ऊर्जा प्राप्त करने, नए ऊतकों का निर्माण करने तथा पुराने ऊतकों की मरम्मत के लिए किया जाता है, ठीक है। ये हो गए प्रश्न पाँच। अब जो आखिरी प्रश्न आपकी worksheet का, प्रश्न नंबर छः, मानव पाचन तंत्र का नामांकित चित्र आपको बनाना है। तो ये चित्र आपको बनाना है, ठीक है। ये आपका प्रश्न नंबर छः, ये जीवा, मुंह, ग्रसिका, डायफ्राम, इसमें पित्ताशय भंडार, जहाँ पर भी जो है अमाशय, क्षुद्रांत, ये सारी चीज़ें, ये पूरा आपको बनाना है। ये आपकी बुक में भी होगा, अगर आप चाहो तो वहाँ से भी बना सकते हो, ठीक है। तो ये छह प्रश्न आज आपकी worksheet में दिए गए थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट है पूरी worksheet में तो comment सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। Thank you and have a great day.